हाय एवरीवन, समर स्टार्ट हो गई है तो सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी होती है ना, जब हम घर से बाहर से घर आते हैं या घर से बाहर जाने वाले होते हैं ना, तो सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी होती है ना वो होती है एक अच्छी सी ड्रिंक। और वो अगर masala soda या Jaljeera soda हो ना तो बात तो अलग ही हो जाती है। तो आज मैं वही आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो समय को ना गंवाते हुए मैं शुरू करती हूँ। तो मैंने यहाँ पे पहले हम बनाएंगे इसके लिए Sugar Syrup. तो मैं यहाँ Sugar Syrup बनाने के लिए मैंने एक बाउल में पानी डाला है, उसे गैस के ऊपर रख के गैस को ऑन किया है और उसमें मैंने भर के एक कप मैंने यहाँ पे शुगर डाली है, चीनी डाली है और इस चीनी को हम अच्छे से पानी में मिक्स करेंगे और इसकी हम एक Sugar Syrup बनाएंगे। आप चाहें तो Sugar Syrup बना करके अच्छी क्वांटिटी में बना करके कांच के बॉटल में करके आप फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। और जब भी घर अचानक से खुद कुछ पीने का मन हो, इस तरीके से soda, Jaljeera soda हो या आप किसी को पिलाने का हो ना, तो कोई टेंशन नहीं है, बस तुरंत झटपट में बन जाएगी। बस जो टाइम लगता है सिर्फ Sugar Syrup बनाने में। तो Sugar Syrup बना लेते हैं पहले, फिर शुरू करते हैं। और ये ड्रिंक जो है ना बहुत ही कमाल की ड्रिंक है। ये अगर आपने बहुत अधिक अगर आपने कुछ मसालेदार खा लिया है तो भी आपको ये ड्रिंक बहुत अच्छा वर्क करती है। ठंड बहुत ज़्यादा गर्मी है, आपको ठंडक चाहिए तो भी इसके लिए भी ये बहुत ही अच्छी है, अगर आइस क्यूब अच्छे से डाल के अच्छी क्वांटिटी में डाल के आप पीते हैं तो। तो खैर चलिए, तब तक हमारी ये Sugar Syrup भी हो गई है रेडी और इसे करके हम ठंडा कर लेंगे और ठंडे करके उसके बाद हम बनाना शुरू करेंगे। तो इसे मैंने यहाँ पे ऐसे कर लिया है, आप देख सकते हैं कि चीनी एक भी नहीं दिख रही है ना, तो बहुत अच्छे से Sugar Syrup रेडी हो गई है। अभी हम गैस को कर देंगे ऑफ और इसको हम 15 से 20 मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। तो चलिए गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया है। अब यहाँ पे हमने सारे सामान ले लिए हैं। इसमें मैंने क्या-क्या लिया वो मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ मैंने आइस क्यूब ली है, यहाँ मैंने Lemon Juice लिया है, मैंने दो बड़े-बड़े साइज़ के Lemon Juice लिए हैं lemon के। Sugar Syrup ठंडा करके कप में डाल लिया है। यहाँ पे मैंने पुदीने की पत्ती ली है, चेरी ली है, नींबू कट करके लिया है थोड़े से डेकोरेट करने के लिए, और black salt लिया है। और साथ में हम जलजीरा लेंगे और soda water लेंगे। इससे इसके अलावा हमें कुछ भी नहीं चाहिए। Jaljeera Powder भी चाहिए हमें, तो वो भी मैंने पैकेट ली है, मैंने एवरेस्ट की ली है। अब हम ले लेते हैं ग्लास और चलते हैं, अब बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम ग्लास में Sugar Syrup डालेंगे। तो Sugar Syrup जो है ना वो यहाँ पे हम नीचे में मतलब डेढ़ से दो इंच नीचे में ग्लास में हम डालेंगे, उससे ज़्यादा नहीं डालिएगा। अगर Sugar Syrup पे डिपेंड करता है वो कितनी मीठी है, आपने कितना मतलब उसमें मतलब चीनी डाला है और किस तरीके से बनाया है, तो उस पर डिपेंड करती है। तो मैंने यहाँ पे नीचे में पहले लिया है थोड़ा सा Sugar Syrup. अगर आप चम्मच से इसे काउंट करेंगे तो 4 स्पून आप Sugar Syrup डालिएगा इसमें। और यहाँ देखिए मैं दिखाती हूँ आपको, ये मैंने डाला है यहाँ पे नीचे में। तो ये देखिए नीचे में है ना, One inch, one and half inch होगी नीचे में। इसी तरीके से मैंने बराबर से सारे ग्लास में ले लिए हैं। और अब इसमें हम क्या ऐड करने वाले हैं, तो थोड़ा सा और बचा है तो मैं थोड़ा थोड़ा करके एक बराबर से ग्लास में मैं डाल रही हूँ ताकि किसी में ज़्यादा कम नहीं हो। बराबर से सब में डाल दिया है। अब डालेंगे सबसे पहले black salt. तो यहाँ पे मैंने हाफ़ टी स्पून, मैं तो बड़े स्पून से डाल रही हूँ, लेकिन आप अपने अंदाजे से थोड़ा थोड़ा डालिएगा इसमें। तो हमने डाल दिया है। और इसके बाद क्योंकि Jaljeera Powder डालेंगे ना उसमें भी नमक होता है, तो इसलिए ध्यान से थोड़ा थोड़ा ही डालिएगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसमें ऐड कर दिया है। अब इसके बाद जो है ना मैं इसमें डालने वाली हूँ जलजीरा। तो वो देखिए यहाँ पे मैंने एवरेस्ट का लिया है और इस जलजीरे पाउडर को मैं हाफ़ टी स्पून मैं यहाँ पे सब में ऐड करूँगी। और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बाद में उसमें थोड़ा सा आप अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं, जैसे आपको लगे कि कम है तो थोड़ा बढ़ा सकते हैं, घटा तो नहीं सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। तो मैं ऐसे ही रख रही हूँ, हाफ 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 स्पून मैं डालूँ, टी स्पून से मैं, मतलब बड़े स्पून है ना तो आप टी स्पून लीजिएगा, हाफ टी स्पून डालिएगा सब में। तो बराबर से मैं चारों में डाल रही हूँ। अब यहाँ पे जो है ना हम सब उसके बाद Lemon Juice डालेंगे। तो Lemon Juice मैंने दो बड़े साइज़ के lemon का जूस मैंने लिया है, तो अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पे बराबर से आप चारों में डाल लीजिए। अगर आप स्पून से काउंट करेंगे ना तो one and half spoon, one and half spoon आपको सब में डालना है। तो हो गया, अभी lemon भी हमने डाल दिया है। अब यहाँ पे मैं पहले पुदीने मतलब मिंट के पत्ते हम डाल लेंगे। mint लीफ डाल रहे हैं, fresh mint लीफ डालिए तो जो हम रेस्टोरेंट वगैरह में पीते हैं ना बिल्कुल वही वाली फीलिंग आने वाली है। <laughs> तो इसलिए, और मिंट वैसे भी गर्मी में जो है ना बहुत ही ठंडक देती है, तो वैसे भी हर ड्रिंक में, जैसे शिकंजी हो, आम पन्ना हो, सब में यूज़ किया जाता है। अब यहाँ पे हम डालेंगे soda. तो सोडे को डालिएगा लेकिन ध्यान रखिएगा क्योंकि वो बहुत ऊपर तक फेंकती है, तो धीरे धीरे आपको ग्लास को पोर करना है, भरना है, एकदम से नहीं भरना है क्योंकि एकदम से झाग आ करके ना बिल्कुल नीचे गिरने लगती है। तो मैंने पहले डाला है सब में थोड़ा सब हाफ हाफ ग्लास हो गया है, फिर ऊपर से डालती जाऊंगी सब में और सबको एक ग्लास में, एक एक ग्लास में फुल करने वाली हूँ। तो ये देखिए ये भी हो गए, इसको फिर से डाला है, फिर से कम हो जा रहा है क्योंकि इसके ऊपर झाग उठते हैं ना soda के, soda में, इसलिए। और ये soda water जो है ना ये मतलब ऐसा नहीं है कि किसी को भी ये ख़राबी करता है या नहीं पीना चाहिए, छोटे बच्चे भी पी सकते हैं, बहुत छोटे बच्चे नहीं क्योंकि ज़्यादा हार्ड वाला आपने soda लिया है तो छोटे बच्चों को मत दीजिएगा। और यहाँ पे मैंने आइस क्यूब सब में ऐड कर दिया है। और उसके बाद आप decoration के लिए आप चाहें तो चेरी वगैरह डाल डाल सकते हैं, तो मैं चेरी डालने वाली हूँ सब में। तो यहाँ पे मैंने आइस क्यूब डाल दिया है। आइस क्यूब डाल के पहले मिक्स कर लीजिए क्योंकि हमने उसमें सॉल्ट डाला था, Jaljeera डाला था, Lemon Juice डाला था, तो सबको मिक्स कर लीजिए ताकि अच्छे से सब मिक्स हो जाए बराबर से। और फिर उसमें आप चेरी डाल दीजिए, lemon की स्लाइस इसमें लगा दीजिए ग्लास में, और बिल्कुल ही, और उसके बाद स्ट्रॉ लगा करके आप सर्व कीजिए, बिल्कुल ही रेस्टोरेंट वाली फीलिंग आएगी कि। <laughs> तो लीजिए फ्रेंड, हो गई ना Jaljeera soda water ready.
बिल्कुल ही एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में, और या फिर हम लोग जो रोड साइड हम लोग लेते हैं पीते हैं तो बिल्कुल ही ऐसी होती है ना, तो बिल्कुल ऐसी ही आप घर में भी बना सकते हैं। तो इस समर आप लोग ज़रूर बनाइए, पीजिए और इन्जॉय कीजिए। बनाना बहुत ही आसान है, बस आपको Sugar Syrup बना करके रख लेना है स्टोर करके फ्रीज़ में, लेकिन ध्यान रखिएगा कि हमेशा कांच के बॉटल में ही डालिएगा उसे और डाल करके रखिएगा, तो कांच के बॉटल में वो जल्दी जमती नहीं है, और उसे करके उसे फ्रिज में रखिएगा। देखिए मेरे भी बच्चे इंजॉय कर रहे हैं, तो हम सभी तो <laughs> Jaljeera soda water enjoy कर रहे हैं। आप लोग भी बनाइए, पीजिए अपने फैमिली फ्रेंड के साथ में। और फ्रेंड मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, SHARE कीजिए। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को SUBSCRIBE करके बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए। और ऐसी ही अभी चूँकि समर स्टार्ट हो चुकी है तो ऐसी ही अच्छी अच्छी ड्रिंक मैं लेकर के आऊँगी। तो फ्रेंड।